हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 histography इतिहास लेखन का इंपॉर्टेंट टॉपिक की सीरीज़ में आज हम टॉपिक नंबर फाइव पढ़ने जा रहे हैं। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है जनोन्मुखी इतिहास। ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, अक्सर Exam में इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। अगर आपको वीडियो देखते समय कहीं पर कोई डाउट रहता है कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ साथ आप सभी स्टूडेंट से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो लेक्चर बेस होने वाली है, तो आप अपना नोटबुक साथ में लेकर बैठें। वापस से हम अपने टॉपिक पे आते हैं। जनोन्मुखी इतिहास होता क्या है, कहते किसे हैं? इतिहास लिखते समय इतिहासकार के द्वारा जब आम जनता को, ठीक है, आम लोगों को, आम जनता को केंद्र बिंदु मानकर या केंद्र बिंदु बनाकर लिखा गया इतिहास, उसे हम जनोन्मुखी इतिहास के तौर पे जानते हैं। people oriented history उसे हम बोलते हैं। ठीक है, समझ में आया होगा, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए क्योंकि बहुत सरल भाषा में मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अठारहवीं शताब्दी के अंदर में इसकी शुरुआत होती है। ठीक है, इससे पहले तक जो भी इतिहास लिखा जाता था उसके अंदर में आम जनता, जो आम लोग थे, उनका जिक्र नहीं होता था। ठीक है, यहाँ पे हम पश्चिमी सभ्यता की बात करते हैं। ठीक है, पश्चिमी सभ्यता के अंदर में भी अगर आप देखोगे तो जो अठारहवीं शताब्दी से पहले तक का इतिहास था वहाँ पे सिर्फ महान लोगों का जिक्र किया जाता था इतिहास लेखन के दौरान। ठीक है, वहाँ पे आम लोगों का जिक्र नहीं किया जाता था। पश्चिमी सभ्यताओं के अंदर में इतिहास की जो परिधि थी, परिधि मतलब क्या, उन्होंने एक बाउंड्री खींच दी कि हिस्ट्री है मतलब उसका ये दायरा है। उस दायरे के अंदर में आम लोग फिट नहीं होते थे, उनको उस दायरे से बाहर रखा गया। ठीक है, मतलब उनका जिक्र हिस्ट्री में नहीं होता था, ये कहा जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से होने लगा। वहीं पर अब इसका जिक्र कैसे हुआ, जनोन्मुखी इतिहास की शुरुआत कैसे हुई अठारहवीं शताब्दी के अंदर में, इसकी बात करूं तो एक इतिहासकार आते हैं एरिक हॉब्स करके। ठीक है, एरिक हॉब्स, ठीक है, एरिक हॉब्स करके एक इतिहासकार आते हैं, एरिक हॉब्स बाम है उनका पूरा नाम। ठीक है, तो ये आते हैं, ये कहते हैं कि जैसे ही आम आदमी, जो नॉर्मल इंसान है, आम आदमी है, आम जनता है, उसने क्या किया, प्रमुख निर्णय में, कोई भी फैसला है प्रमुख निर्णय में, ठीक है, कोई घटना में जो इंपॉर्टेंट कोई इंसिडेंट हो रहा है उस घटना के अंदर में भागीदार बनने लगा, ठीक है, और उसे प्रभावित करने लगा, उसे इम्पैक्ट करने लगा, तब जाकर कहीं उनके बारे में इतिहास लिखना शुरू हुआ और तब जाकर ये जनोन्मुखी इतिहास की शुरुआत होती है, जहां पे आम जनता के बारे में लिखा जाने लगा। तो एरिक हॉब्स क्या कहते हैं, कहते हैं कि भाई जब कोई घटना घट रही है उसके अंदर में वो भागीदारी बन रहा है, ठीक है, कोई फैसला लेना है उसके अंदर में वो भागीदारी बनने लग रहा है, ठीक है, तो उसके बाद कुछ निर्णय होना है, कुछ घटना घट रही है उसके अंदर में जब वो पार्टिसिपेट करता है, भागीदार बनता है और वो प्रभावित करता है उनको। भागीदार बनने का मतलब ये नहीं कि उसके अंदर में पार्टिसिपेट तो क्या, पर इंपैक्ट नहीं बना उसका कुछ। इंपैक्ट जब करता है तब उसके बाद जाकर अठारहवीं शताब्दी के अंदर में जनोन्मुखी इतिहास की शुरुआत होती है, जहां पर आम जनता के बारे में लिखा जाता है। ठीक है, समझ में आता है। इस काल में और उसके बाद आम जनता की आम जनता और उसकी गतिविधियों से संबंधित दस्तावेज तैयार किए गए। ठीक है, अठारहवीं शताब्दी के बाद जब ये मतलब आम लोगों का इम्पैक्ट पड़ने लगा इतिहास के ऊपर में, तब उसके बाद जाकर आम जनता का जो स्रोत होते थे या फिर उसके द्वारा साहित्य होते थे, जो भी चीज़ें होती थी, दस्तावेज होते थे, वो तैयार किया जाना शुरू किया गया। यूरोप में अठारहवीं शताब्दी के अंतिम समय में जो रोमांटिक्स जो इतिहासकार हुए उनके द्वारा जनता की खोज से वास्तव में प्रक्रिया शुरुआत हुई। जो रोमांटिक करके इतिहासकार आते हैं, आप आगे पढ़ोगे, टॉपिक में पढ़ाऊँगा आपको, ठीक है, तो उनके द्वारा आम जनता की खोज से शुरुआत हुई कि भैया ये हिस्ट्री हम पढ़ तो रहे हैं पर इसमें आम जनता का रोल कहाँ है। ठीक है, इवन दो ये सिर्फ यूरोप या फिर पश्चिमी सभ्यता की बात नहीं है, पश्चिम परंपराओं की बात नहीं है, ये संपूर्ण विश्व का यही हाल था। इवन दो मैं कुछ समय पहले भारतीय स्वतंत्रता संग्राम को कवर कर रहा था, उसके अंदर में कवर करते समय मैंने ये देखा कि बहुत सारे बड़े बड़े नाम तो दिखते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, और भी बहुत सारे बड़े बड़े नाम, गांधी जी, महात्मा गांधी, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस, सबके नाम दिखते हैं, पर बहुत सारे छोटे छोटे नाम थे जो वो वहाँ पे दिखते नहीं हैं, ठीक है, क्योंकि उनका इम्पैक्ट उतना ज़्यादा नहीं पड़ा, या इम्पैक्ट पड़ा भी तो इतिहासकार के द्वारा उसको उस इतिहास की परिधि में नहीं रखा गया जो उन्होंने परिधि सेट कर रखी थी कि भाई इसके अंदर में हम ये नाम रखेंगे पर ये नाम नहीं रखेंगे, इस तरीके से देखा गया। ठीक है, मुझे ये फील हुआ। तो यहाँ पे रोमांटिक्स के द्वारा पहली बार यूरोप के अंदर में क्या हुआ, जनता के द्वारा उसको खोजा जाने लगा कि आम जनता वास्तव में है कहाँ, एग्जिस्ट कहाँ करती है, उसको लेकर वहाँ से प्रक्रिया शुरुआत होती है। फिर ये एरिक हॉब्स आते हैं, वो बताते हैं कि भैया अगर आम जनता का किसी डिसीजन में, किसी निर्णय में इम्पैक्ट रहेगा, कोई घटना में वो पार्टिसिपेशन होगी उसकी, ठीक है, और उन सबको इम्पैक्ट करेगा, ठीक है, उसको प्रभावित करेगा, तब जाकर उसका कहीं ना कहीं इतिहास में नाम आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। यहाँ पे ये चलता है, ठीक है, समझ में आता है। जर्मनी के एक इतिहासकार आते हैं जिनका नाम है जे जी हार्डर, ठीक है, जे जी हार्डर, ठीक है, जे जी हार्डर करके एक इतिहासकार आते हैं। इनका मानना था कि लोक संस्कृतियां पद का प्रयोग किया गया, ठीक है, उन मतलब इनके लिए लोक संस्कृति पद का प्रयोग किया गया। 19वीं शताब्दी के आरंभ में दो इतिहासकार ने पहली बार पीपल शब्द का प्रयोग किया, मतलब जे जी हार्डर ने आम लोगों के लिए लोक संस्कृति, लोक संस्कृति शब्द पहली बार उपयोग हुआ अठारहवीं शताब्दी के अंदर में, सोच सकते हो आप, ठीक है, पहली बार आम जनता को दिखाने के लिए लोक संस्कृति शब्द का उपयोग किया गया, किसके द्वारा, तो जे जे हार्डर के द्वारा, जो जर्मनी के इतिहासकार थे। उसी के साथ साथ 19वीं शताब्दी के अंदर में दो इतिहासकार आते हैं जो पहली बार पीपल, ठीक है, जो कहते हैं ना आम जनता पीपल, ठीक है, आम जनता शब्द का पीपल, पीपल शब्द का प्रयोग किया अपने इतिहास के अंदर में। उससे पहले तक पीपल शब्द का प्रयोग ही नहीं होता था, ये मान के चलिए आप। जनोन्मुखी इतिहास के अंदर में जॉर्ज फ्रेबक और एक प्रमुख इति, मतलब एक प्रमुख इतिहासकार के तौर पे जाने गए, कौन से कौन किनका नाम आता है, तो जॉर्ज फ्रेबक के नाम करके आता है, जो जनोन्मुखी इतिहास के सबसे प्रमुख इतिहासकारों में से जाने जाते हैं।
फ्रांसीसी क्रांति के संदर्भ में कृषक वर्ग का अध्ययन किया इन्होंने, ठीक है, और कृषक वर्ग की क्या भूमिका रही, ठीक है, फ्रांसीसी क्रांति के अंदर में, उसको यहाँ पे एक्सप्लेन करके लिखा। किसने लिखा? तो जॉर्ज फ्रेबक ने लिखा, जिसके कारण से जनोन्मुखी इतिहास के वो भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट के तौर पे देखे गए, ठीक है। आम जनता का इतिहास लेखन की शुरुआत फ्रेबक से हुई, ठीक है। फ्रेबक ने सबसे पहले आम जनता का इतिहास लिखना शुरू किया और इसका शुरुआत कहाँ होती है? तो जो फ्रांसीसी क्रांति होती है उसके संदर्भ में होती है। वहाँ पर जब उन्होंने फ्रेबक के द्वारा जो मजदूर वर्ग था, जो किसान वर्ग था, उसको यहाँ पे जब लिखा जाने लगा, ठीक है, तो उनका नाम होता है फ्रेबर्ग, फ्रेबर्ग, ठीक है। तो इस, इस तरह से उनका नाम है। तो इस तरह से उनके द्वारा लिखा जाने लगा, सबसे पहले उन्हीं के द्वारा शुरुआत हुई और इस परंपरा को उनके शिष्य और मित्र जो जॉर्ज एड थे उन्होंने इसे आगे बढ़ाया और भी ज़्यादा इसको आगे इम्प्रूव किया। इस तरीके से चीज़ें चलती हैं। सोच के चल, चल सकते हैं दोस्तों कि 19वीं शताब्दी में पहली बार पीपल शब्द का प्रयोग हो रहा है, उससे पहले 18वीं शताब्दी के अंदर में पहली बार लोक संस्कृति शब्द का प्रयोग हो रहा है। उससे पहले तक एक परिधि सेट कर दी गई थी, एक ना पूरा बाउंड्री सेट कर दी गई थी, जिसके अंदर में आम आदमी है ही नहीं ये मानकर चला जा रहा था इतिहासकारों के द्वारा, उन लोगों के द्वारा। और भारत के अंदर में भी यही चीज़ें चल रही थी, ठीक है। तब यहाँ पे एरिक होम्स आते हैं, वो बताते हैं कि ये चीज़ें ऐसी हैं, तब इसके बाद आप चीज़ें परिवर्तित होंगी। तो ये पूरा हैगा जनोन्मुखी इतिहास लेखन, ठीक है। आप इसको एक बार अच्छे से अपनी बुक में ही पढ़िएगा, जिससे आपको और अच्छे से समझ में आए। अगर कहीं कोई डाउट डाउट रहता है कमेंट करके पूछ सकते हैं। अक्सर इससे रिलेटेड क्वेश्चंस Exam में पुटअप किए जाते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये पूरा वीडियो यहाँ पे समाप्त होता है। आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आपको वीडियो समझ में आ रही है और, और भी अगर इस तरह की वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, डाल सकते हैं, लाइक करें चैनल को, सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमें मोटिवेशन मिले और, और भी हम इस तरह की वीडियो बना सकें। और जो भी ये वीडियो की सीरीज चल रही है, अगर आपको लगता है कि कोई टॉपिक हमने छोड़ दिया, हमने नहीं करवाया, तो आप कमेंट करके सजेस्ट कर सकते हैं कि सर ये टॉपिक भी हमारा करवा दीजिए, then we will do that topic, ठीक है friends. Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.